नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका GOOD LUCK। मैं हूं आपके साथ हिमानी कटारिया। खास पेशकश की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि हमारे साथ खास मेहमान मौजूद हैं एस्ट्रोलॉजर सुरेश कुमार भोला जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारी खास पेशकश में।
शुक्रिया हिमानी जी।
देखिए, नए साल का आज दूसरा दिन है और बेहद ही खास रहने वाला है। कहीं ना कहीं जिस तरह से नए साल के संदेश जाते हैं पूरी दुनिया भर में, उससे पूरे नेशन में पॉजिटिव वाइब्स फैलती है और ऐसे में पॉजिटिव वाइब्स होने के चलते नई उम्मीदें, नया जोश, नई उमंग पैदा होती है। तो ऐसे में किस तरह से रहने वाला है दूसरा दिन नए साल का, आइए जानते हैं हमारे खास मेहमान से।
जी हिमानी जी, आपने बहुत अच्छी बात कही है। जब हम नए साल की बात करते हैं तो इसमें शब्द आ गया नया।
जी। जी
नया, नया का मतलब न्यू। तो जब हम नएपन की बात करते हैं, नई साल की बात करते हैं, तो हमें एक चीज ज़रूर माननी चाहिए कि जो हमारा पिछला समय या पिछला जो साल गया, उसकी जो भी हमारे साथ हैपनिंग्स हुई हैं, उनको हम छोड़कर एक नए जोश के साथ, एक नई उम्मीद के साथ हम इस नए साल को इसका आगाज करें और इसमें आगे बढ़ें।
देखिए, कई तकलीफें, कई कठिनाइयां हैं जिस तरह से हम 2021 से बीतता हुआ देखते हुए आए हैं, वही उम्मीदें हैं कि 2022 में ना हो। इसी पॉजिटिविटी के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। तो क्या कुछ रहने वाला है आज का दूसरा दिन हमारे लिए?
हिमानी जी, आज का दूसरा दिन आ, मेष राशि वालों के लिए, आज का दिन मेष राशि वालों के लिए शुभ रहेगा।
जी।
आप अपनी उम्मीदों से अधिक धन कमाएंगे, तो बहुत अच्छा दिन है आपका ये।
जी।
आपका भाग्य आपका निरंतर साथ देगा। आपसी मतभेद के कारण जीवन साथी के साथ आपके संबंध बिगड़ सकते हैं, तो ये मत होने दें, आप मतभेद करें ही मत, इसलिए आपको सावधान रहना चाहिए।
जी।
अगर आप सावधानी नहीं बरतते तो आपके भविष्य में आने वाले समय में आपकी आपसी कड़वाहट संबंधों में बढ़ सकती है। आज का दिन आपके संतान के हिसाब से बहुत अच्छा है। आपके संतान को आज कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। आपके संतान को समाज से सम्मान की भी प्राप्ति हो सकती है। अगर हम आपके स्वास्थ्य की बात करें तो आपका स्वास्थ्य आज सामान्य रहेगा। आज के दिन आपको कुछ मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, तो बस आप, मेरी आपको ये राय है कि आप अपने आप को पॉजिटिव रखें और अच्छी सोच के साथ आज आज आप अपना दिन बढ़ाएं।
तो मेष राशि वालों के लिए GOOD LUCK साबित हो सकता है आज का दिन, क्योंकि धन प्राप्ति होने वाली है उन्हें। लेकिन इस बात की सावधानी बेहद जरूरी है कि अपने साथी के साथ कोई भी मतभेद ना हो, उसके लिए सावधानी से कदम बढ़ाएं। अगला हमारा सवाल है वृष राशि वालों के लिए क्या कुछ कह रहे हैं उनके सितारे?
जी, वृष राशि के जातकों के लिए आज का दिन आपको जीवन साथी से तालमेल बनाकर रखना चाहिए। आपसी मतभेद के कारण कुछ अनावश्यक तनाव रह सकता है, तो आप भी कृपया अपने जीवन साथी के साथ अंडरस्टैंडिंग अच्छी कर कर चलें। वाद विवाद में ना पड़े अपने जीवन साथी के साथ, ये मेरी आपको एक सजेशन है। आपको आज किसी भी प्रकार के अशुभ समाचार के प्राप्त होने के कारण निराशा का सामना करना पड़ सकता है। आपको आज वाहन चलाते हुए बहुत सावधानी बरतनी, अपनी इस चीज को ध्यान में रखते हुए अपने जो भी आप वाहन चलाते हैं उसको आप ध्यान से चलाएं। आज आपको कार्य करते हुए बहुत सावधानी बरतनी चाहिए, नहीं तो आपके साथ कोई दुर्घटना घटित हो सकती है। तो आज जो मुझे समझ में आ रहा है वृष राशि वालों के लिए, आज इनको हर तरफ से सावधानी बरतनी चाहिए। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन आपका ठीक है, शुभ रहेगा और सामान्य रहेगा।
वृष राशि शक्ति है उस और ध्यान दिया जाए। GOOD LUCK आज नहीं तो कल सही जरूर चलेगा। चलिए राशि में आगे बढ़ेंगे। अगली राशि जो है वह मिथुन राशि है। क्या कहते हैं मिथुन राशि के सितारे?
मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन जीवन साथी का सहयोग प्राप्त करने के लिए उत्तम है। प्रेमी प्रेमिका को भी आपस में सहयोग प्राप्त होगा। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन पढ़ाई के लिए बहुत अनुकूल है। व्यापारियों को आज नए कार्य शुरू करने के अवसर प्राप्त होंगे। इसमें उनको उन्नति प्राप्त होने के प्रबल आसार हैं। तो अगर आप कुछ नया कार्य शुरू करना चाहते हैं तो उसको प्लीज स्टार्ट करें। आज का दिन शेयर बाजार में निवेश के लिए शुभ नहीं है। आपका स्वास्थ्य आज सामान्य रहेगा। आज का दिन जमी जमा पूंजी बढ़ाने के लिए श्रेष्ठ है। तो आप, जैसे मैंने पहले ही बोला कि आप कोई नया कार्य कर सकते हैं, तो आप आज अच्छी अर्निंग्स भी आप प्राप्त कर सकते हैं। एक चीज जो मुझे समझ में आती है, आप कृपया किसी महिला को किसी प्रकार से भी बताएं, इस चीज का ध्यान रखें।
जी, तो आपको जिन चीजों का ध्यान रखना है, हमारे मेहमान ने बताया कि आ, किसी भी महिला आ, से आप बिल्कुल सतर्क रहिए, कोई भी आ, उसके निरादर ना कीजिए उसके किसी भी काम को लेकर, और सामान्य रहेगा आज का दिन, यानी कि आपका GOOD LUCK चलेगा। चलिए राशियों में आगे बढ़ेंगे। अगली राशि कर्क है। क्या कहते हैं कर्क के सितारे?
कर्क राशि के जातकों के लिए, विद्यार्थियों के लिए खासकर आज का दिन एजुकेशन में सफलता प्राप्ति के लिए श्रेष्ठ है, तो आप अपनी मेहनत करें और इसमें प्रोग्रेसिव रहें। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे और आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आपको मन माफिक परिणाम प्राप्त होने के कारण आप में आज प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा, पॉजिटिविटी बनी रहेगी। किसी भी प्रकार के पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में आप आज भाग ले सकते हैं। व्यापारी लोग आज किसी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं और स्पोर्ट्स पर्सन्स के लिए, खिलाड़ियों के लिए आज का दिन श्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए या कोई पदक प्राप्त करने के लिए उत्तम है।
तो कुल मिलाकर कर्क राशि वालों का दिन आज काफी अच्छा रहने वाला है। किसी भी काम में हाथ डालेंगे सफलता उन्हें हासिल होगी। चलिए राशियों में आगे बढ़ेंगे। अगली राशि है सिंह राशि। क्या कहते हैं सिंह राशि के सितारे आज के दिन?
सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन विद्यार्थियों के लिए आज बड़ा अच्छा है, पॉजिटिव है, सफलता प्राप्त करने के लिए श्रेष्ठ है। नौकरी पेशा लोग आज अपने सभी काम पूरे आत्मविश्वास के साथ करेंगे। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन अवसर प्रदान करेगा, जिसके लिए वो लोग किसी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। खिलाड़ियों के लिए भी आज का दिन बड़ा पॉजिटिव है, श्रेष्ठ है। आज के दिन आपकी इच्छाएं पूर्ण होंगी, तो आप उसके लिए एफर्ट्स करें और जब इच्छाएं पूर्ण होंगी तो ऑब्वियसली आपके अंदर प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा।
परिश्रम करने के बाद आपको सफलता जरूर हासिल होगी, यानी कि आपका GOOD LUCK चलेगा, लेकिन थोड़े से परिश्रम करने के बाद। चलिए राशियों में आगे बढ़ेंगे, अगली राशि का फल जानेंगे। अगली राशि है कन्या राशि। क्या कहते हैं कन्या राशि के सितारे?
कन्या राशि के जातकों के लिए स्वास्थ्य की दृष्टि से आज का दिन आपके लिए बहुत पॉजिटिव है, उत्तम है। आज के दिन आप अपने तनाव और समस्याओं से निजात पा लेंगे। आज के दिन आप अपने परिवार या मित्रों के साथ किसी प्रकार के सामाजिक कार्यक्रम में भाग ले सकते हैं। नया वाहन खरीदने के लिए भी आज का दिन आपके लिए शुभ है। आज आपको अपने माता-पिता से धन की प्राप्ति हो सकती है, तो उनकी सेवा करें। आपके संबंध आपकी माता से शुभ बने रहेंगे और आज के दिन आप अपनी पूंजी में वृद्धि प्राप्त कर सकते हैं।
तो कोई भी लंबे समय से परेशानी से जूझ रहे थे या फिर कठिनाइयां जो थी अब तक कई कामों में सामने आ रही थी, आज उसकी समाप्ति होने वाली है और साथ ही साथ अपने परिजनों के साथ आपके अच्छे संबंध रहने वाले हैं। बात की जाए धनराशि की तो वो भी आपको प्राप्त हो सकती है। तो कुल मिलाकर GOOD LUCK रहने वाला है आपकी राशि का दिन। चलिए राशियों में आगे बढ़ेंगे। अगली राशि है तुला राशि। क्या कहती है तुला राशि के सितारे?
तुला राशि के जातकों के लिए आज आप पर थकान और आलस्य हावी रहेगा। आपके आत्मविश्वास में आज बढ़ोतरी हो सकती है, तो अपने आप को एनर्जेटिक रखें। आपके द्वारा आज लिया गया कोई भी कठिन निर्णय आपसे कड़ी मेहनत कराएगा। आज आपको धन कठिन मेहनत से ही प्राप्त होने वाला है, तो आपको अपना एनर्जी लेवल बूस्ट रखना है। जीवन साथी के साथ आज आपके संबंध मधुर बने रहेंगे। संतान की तरफ से भी आपको आज शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। विद्यार्थीजन आज अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए मेहनत करेंगे और उसमें सफल भी होंगे।
तो तुला राशि का दिन बेहद सामान्य रहने वाला है। कुछ चीजों में देखा जाए तो थोड़ी सी कठिनाइयां जरूर प्राप्त हो सकती है, लेकिन उसके अलावा संतान द्वारा कोई अच्छा समाचार मिलने की आज उम्मीद बनी हुई है। इसके साथ ही अगली राशि हमारी वृश्चिक राशि राशि है। क्या है वृश्चिक राशि का फल आज का?
वृश्चिक राशि के जातक आज कुछ असाधारण कार्यों को करने के लिए आज जोश और हिम्मत से काम लेंगे। आज आपकी कुछ छोटी यात्राएं भी हो सकती हैं। आपकी आज की आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। आज आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधानी बरतनी चाहिए। यदि आज कोई वाहन खरीदने की योजना बना रहे हैं तो इसको स्थगित कर दें, पोस्टपोन कर दें। आपके संबंध आपके जीवन साथी के साथ किसी वाद विवाद के कारण, आपसी वाद विवाद के कारण तनावग्रस्त हो सकते हैं, तो इससे बचें।
जी, तो देखिए आपकी राशि कहती है कि आज के दिन अगर आप कोई चीज खरीदने जा रहे हैं, वाहन खरीदने जा रहे हैं, तो थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, क्योंकि ग्रह जो है यहाँ पर थोड़े से ठीक नहीं है, कोई परेशानी आ सकती है। आ, जरूर लीजिएगा, लेकिन थोड़े से इंतजार के बाद राशि में आगे बढ़ेंगे। अगली राशि जो है हमारी धनु राशि है। क्या कहते हैं धनु राशि के सितारे?
धनु राशि के जातकों के लिए आज का दिन इस सप्ताह का आपके लिए सर्वश्रेष्ठ दिन है, बेस्ट डे आपका आज का। आज निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। व्यापारियों को आज लाभ प्राप्त होने के योग हैं।
शेयर मार्केट में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसके लिए ये शुभ है। आप आत्मनिर्भर रहेंगे आज। आज का दिन हर प्रकार से आपके लिए प्रसन्नतादायक रहेगा। कोई भी कार्य करने के लिए आपको आज सोच समझकर निर्णय लेना चाहिए। कुछ भी आप करना चाहें, कोई भी आप नई ओपनिंग करनी चाहें तो आप सोचकर उसके, उसका डिसीजन लें।
तो बहुत ही खास रहने वाला है आज का दिन आपके लिए, लेकिन यहाँ पर सावधानी बरतने की बात यह रहेगी कि अगर आप कोई भी बड़ा डिसीजन लेने जा रहे हैं, इस बीच आपको सावधानी से सोचना समझना है और उसके बाद उस डिसीजन पर अमल लेना है। चलिए राशियों में आगे बढ़ेंगे। अगली राशि जो है हमारी मकर राशि है। क्या कहते हैं मकर राशि के सितारे?
मकर राशि के जातकों के लिए आज के दिन आपकी आय कम और व्यय ज्यादा रहेगा। आपको आज व्यर्थ के धन खर्च से बचना चाहिए, नहीं तो आज आपको आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है, तो थोड़ा अपना हाथ रोक कर चलें। आज आपको अपने छोटे भाई बहनों की तरफ से किसी प्रकार का नुकसान पहुंचाया जा सकता है। आज के दिन आपके जीवन साथी के साथ संबंधों में कड़वाहट आ सकती है, इसलिए आज अपने आप पर नियंत्रण रखें और व्यर्थ के वाद विवाद में ना पड़ें, उससे आपको बचना चाहिए। आज के दिन प्रेमी प्रेमिका के संबंधों में भी कड़वाहट आ सकती है। आज का दिन आपके स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा नहीं है और आज के दिन आपको किसी भी प्रकार का निवेश नहीं करना चाहिए। आपको आज बहुत सतर्क रहकर रहना चाहिए।
तो देखा जाए तो मकर राशि के लिए आज का दिन बेहद खर्चीला रहने वाला है। साथ ही साथ अपने सगे संबंधियों के साथ थोड़ी सी परेशानियां हो सकती है, लेकिन आपको सतर्क रहते हुए और थोड़ा सा कुछ चीजें अवॉइड करते हुए आगे बढ़ना है। चलिए राशियों में आगे बढ़ेंगे। अगली राशि हमारी है कुंभ राशि। क्या कहते हैं कुंभ राशि के सितारे?
कुंभ राशि के जातकों के लिए आज के दिन प्रेम संबंधों में निश्चित रूप से सुधार होगा। लंबी यात्राएं आज आप रद्द कर सकते हैं। आज का दिन व्यापारियों की आय के हिसाब से सामान्य रहेगा। आज का दिन आय और व्यय के हिसाब से समान रहेगा, इक्वल रहेगा। विद्यार्थियों को उनके सहपाठियों से आज पढ़ाई में सहयोग प्राप्त होगा। आज के दिन अगर आप कोई प्रॉपर्टी, संपत्ति खरीदने का विचार बना रहे हैं तो आज आप, आपको इसे स्थगित कर देना चाहिए।
तो कुल मिलाकर कुंभ राशि का आज का दिन सामान्य रहने वाला है। देखिए, हम अब बढ़ेंगे अपनी आखिरी और अगली राशि पर। हमारी आखिरी राशि है मीन राशि। क्या कहते हैं मीन राशि के सितारे?
मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन आपके लिए शुभ रहेगा। आप अपनी उम्मीदों से अधिक धन कमाएंगे। आपका भाग्य आज आपका निरंतर साथ देता रहेगा। आपके जीवन साथी के साथ आज संबंध बिगड़ सकते हैं, तो ध्यान रखें, सावधान रहें। आपको अपनी संतान की तरफ से भी कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा या उन्हें किसी प्रकार का कोई पुरस्कार भी प्राप्त हो सकता है। आज आपका स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन कुछ मानसिक परेशानी का आपको सामना करना पड़ सकता है।
तो मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन संतान द्वारा कोई बड़ी खुशखबरी या बड़ा समाचार जो है वो आपको मिल सकता है। कुल मिलाकर आपका GOOD LUCK आज चल सकता है। देखिए, ये थे बारह राशियों के फल जो हमारे खास मेहमान ने आज इन बारह राशियों के फलों को बताया, जिनमें से आज कुछ राशियों को GOOD LUCK की प्राप्ति होगी, साथ ही साथ कुछ राशियों के लिए सामान्य दिन रहने वाला है। लेकिन जिन राशियों के लिए कठिनाइयों भरा दिन आज रह सकता है, उनके लिए क्या कुछ कर सकते हैं वो आइए जानते हैं।
जी हिमानी जी, जिन राशियों के लिए आज का दिन कठिनाई से भरा है उनके लिए मेरी एक राय है, एक सजेशन है, एक आ, उनके लिए उपाय की तरह से मैं आपको सजेस्ट करता हूं। शनिदेव और बृहस्पति ग्रह ये बड़े इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं पिछले कुछ सालों से हर इंसान की जिंदगी में। तो शनि ग्रह को जितना शांत आप करेंगे, जितना आप उनकी आराधना करेंगे, उससे आपको बहुत फायदा प्राप्त होगा। जो भी कठिनाइयों का आपको सामना करना पड़ रहा है उससे आपको निजात मिल जाएगी। अगर आपकी सेहत में सुधार नहीं हो पा रहा तो अगर आप शनिदेव का आराधना करते हैं, आप शनि मंदिर जाएं, वहां पर पीपल के पेड़ को जल दें, और एक बड़ा अच्छा मंत्र है, बड़ा बहुत सिंपल मंत्र है, ओम प्राम प्रीम प्रो सह शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का आप जाप करें तो आपको निश्चित रूप से आपकी कठिनाइयों से आप उबर कर बाहर आ जाएंगे।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जिस तरह से आ, हमारे मेहमान ने बताया कि अगर आपकी ज़िंदगी में कठिनाइयां हैं, आज का दिन थोड़ा सा कठिनाइयों भरा रह सकता है, तो इस मंत्र का जाप कीजिए, ज़रूर इन कठिनाइयों से आपको निवारण मिलेगा। फिलहाल हमारी खास पेशकश में इतना ही। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।